हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है S.K TECHENICIAL CLASSES में। तो चलिए दोस्तों, एक नए सेट में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज का सेट में देखेंगे दोस्तों टेक्निकल प्रश्न को जो BSPHCL में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा। आज का सबसे पहला प्रश्न दिया है कि ELCB का उपयोग विशेषकर डैश अवस्था में स्रोत को विसयोजित करने के लिए किया जाता है। सीधा सी बात है कि यानी कि डिस्कनेक्ट करने के लिए, यानी कि ELCB का सबसे पहले जो एग्जाम में प्रश्न बनता है ELCB से, इसका यानी कि फुल फॉर्म आता है, ठीक है। तो इसका जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर होता है। क्या होता है? अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर होता है, ठीक है ना। अर्थ लीकेज सर्किट यानी कि ब्रेकर होता है, ये ध्यान में रखिएगा। अब रही बात की ये जो बचाता है दोस्तों, यानी कि किस अवस्था में बचाता है। ऑप्शन ए में कह रहा है शॉर्ट सर्किट, बी में कह रहा है अर्थ दोष, सी में कह रहा है ओपन सर्किट और डी में कह रहा है अतिभार से। तो ओवरलोड से ना बचाएगा, ना शॉर्ट सर्किट से सुरक्षा प्रदान करेगा, ना ओपन सर, ओपन सर्किट से सुरक्षा प्रदान करेगा। ELCB का जो मेनली रूप से यानी कि जो प्रयोग किया जाता है, ठीक है, यानी कि अर्थ दोष यानी कि अर्थ फॉल्ट जो होता है उसे बचाने के लिए हम ELCB का प्रयोग करते हैं, यानी कि अर्थ फॉल्ट से सुरक्षा ये प्रदान करता है। और अर्थ फॉल्ट जो दिया है ऑप्शन दो में है। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए दोस्तों, ऑप्शन इसका दो सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया है कि 250 वोल्ट से कम की वोल्टेज क्या कहलाती है, ठीक है। कितना रेंज दिया हुआ है, यानी कि 250 दिया हुआ है, ठीक है। 250 की अगर बात किया जाए तो ये लो टेंशन के अंतर्गत आएगा, ठीक है। क्या आएगा भाई? Low tension. अगर हाई टेंशन की बात किया जाए तो 250 से लेकर के यानी कि 650 के बीच हाई टेंशन आएगा। एक्स्ट्रा हाई टेंशन की बात किया जाए 650 से 11 हो जाएगा। इसी प्रकार यानी कि बढ़ते चला जाता है, ठीक है ना। अब रही बात की लो टेंशन की बात किया जाए तो लो टेंशन जो दिया हुआ है ऑप्शन यानी कि एक में दिया है, क्योंकि एक में लो टेंशन है यानी कि LT दिया है। तो करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका एक सही हो जाए, क्योंकि एक में जो दिया है LT दिया हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न पे चलेंगे। नेक्स्ट प्रश्न आज का दिया हुआ है कि 10 वोल्ट 100 माइक्रो एम्पियर अंकन के 25 बल्ब श्रेणी क्रम में 250 वोल्ट स्रोत के आर पार संयोजित किए जाते हैं। प्रत्येक बल्ब से प्रवाहित होने वाली धारा यानी कि एम्पियर में ज्ञात करना है। किसमें ज्ञात करना है भाई? तो एम्पियर में ज्ञात करना। थोड़ा छोटा कर लेते हैं जैसे यानी कि सभी ऑप्शन को, अ, सभी ऑप्शन को यानी कि देख सके, ठीक है। अब रही बात कि इसमें यानी कि जो प्रश्न कह रहा है किसका मान हमको निकालना है, यानी कि धारा का मान निकालना है। किसका मान निकालना है भैया? तो धारा का मान निकालना है, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे, इसके लिए यानी कि 100 माइक्रो एम्पियर बराबर क्या होता है ये हमको यानी कि लिखना है, ठीक है। 100, ठीक है, माइक्रो एम्पियर, 100 माइक्रो एम्पियर बराबर जो होता है दोस्तों जीरो पॉइंट यानी कि एक एम्पियर होता है, ठीक है। ये ध्यान में रखिएगा। आप लोग यानी कि न्यूमेरिकल की तरह इसको हल करने लगेगा, उसमें क्या होगा कि यानी कि टाइम बर्बाद हो जाएगा। तो क्वेश्चंस पढ़िए क्या कह रहा है, उसके बाद डायरेक्ट या डायरेक्टली जो है आंसर आप यानी कि निकाल सकते हैं। और ऐसा जो ऑप्शन दिया हुआ है किसमें दिया हुआ है, तो ऑप्शन एक में जो दिया हुआ है क्या दिया है, तो 2 एम्पियर दिया है। तो ये 2 एम्पियर नहीं होगा ना, 10 मिली एम्पियर होगा। 0.1 एम्पियर जो होगा वो ऑप्शन 3 में है। करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका 3 सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आज का दिया हुआ है गैस विसर्जन लैंप कुछ समय अंतराल के बाद पूरी दीप्त से चलते हैं, जलते हैं। निम्न में से किस लैंप में अन्य को अपेक्षा अधिक समय देरी पैदा करती है? सीधा सी बात ये हुआ कि जैसे यानी कि लैंप है, ठीक है, उसको हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है, ये लैंप हो गया और उसे यानी कि हमको स्टार्ट करना है, ठीक है, और इसे जो हम स्टार्ट करेंगे तो इसका यानी कि टाइम यानी कि कितना टाइम में वो स्टार्ट हो जाएगा, और सबसे यानी कि जो देर में, ठीक है, सबसे अधिक टाइम जो लेगा वो स्टार्ट होने में, उसका यानी कि नाम हमको बताना है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा यानी कि टाइम जो लेगा दोस्तों वो सोडियम वेपर लैंप लेगा। क्या लेगा? सोडियम यानी कि वेपर लैंप जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा, लगभग यानी कि 10 मिनट के आसपास, है ना, 10 मिनट के आसपास ये फुल लाइट देने में इसको यानी कि टाइम लग जाता है। सीधा सी बात यानी कि 10 से 15 मिनट जो है ये पूर्ण प्रकाश यानी कि देने में इसका टाइम यानी कि लग जाता है। तो ऑप्शन तीन इसका राइट हो जाए, क्योंकि तीन में जो दिया हुआ है सोडियम वेपर लैंप दिया हुआ है। अब रही बात यानी कि नियॉन लैंप, तो नियॉन लैंप जो ऑप्शन चार में दिया हुआ है, तो नियॉन लैंप जो होता है दोस्तों यानी कि फेज टेस्टर जो होता है, ठीक है, उसमें यानी कि इंडिकेटर के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, यानी कि फेज की जांच करने के लिए, फेज की सत्यता जांच करने के लिए, इसमें यानी कि करंट है या नहीं इसे जांच करने के लिए हम नियॉन लैंप का फेज टेस्टर में हम प्रयोग में लेते हैं, ठीक है। ठीक है, ट्यूबलाइट के बारे में आप लोग जानते ही होंगे, शादी ब्याह में बहुत ज़्यादा ये चलता है, अभी भी यानी कि चलता ही है, ठीक है। मरकरी वेपर लैंप की अगर बात किया जाए तो ये भी काफ़ी अच्छा यानी कि इसका भी प्रकाश देखने को मिलता है। तो चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है, नियॉन साइन नली में प्रचालन के लिए आवश्यक वोल्टता निर्भर करता है। कहने का मतलब ये हुआ कि नियॉन साइन का जो नली होता है, ठीक है, उसमें यानी कि प्रचालन का वोल्टता किस पे निर्भर करता है। ऑप्शन ए में कह रहा है नियॉन की व्यास, यानी कि उसका जो डायमीटर होगा, ठीक है, यानी कि उसका जो डायमीटर होगा क्या उस पर डिपेंड करेगा? जी नहीं, एकदम नहीं इस पर डिपेंड करेगा। बी में दिया है नली में भरी गैस पर, तो गैस पे भी डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है। और तीन में जो दिया है दोस्तों नली की लंबाई पे, ठीक है, तो ये जो डिपेंड करेगा दोस्तों ये नली की लंबाई पे डिपेंड करेगा, क्योंकि नली की लंबाई जो दिया है ऑप्शन तीन में है, करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका तीन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया है कि खुले फ्यूज का प्रतिरोध होता है, ठीक है, यानी कि ओपन फ्यूज, ओपन फ्यूज का यानी कि रेसिस्टेंस पूछ रहा है, यानी कि आर पूछ रहा है। और ओपन फ्यूज का जो रेसिस्टेंस होगा, ठीक है, ओपन फ्यूज का दोस्तों यानी कि रेसिस्टेंस जो होगा ये आप लोगों को यानी कि ओपन फ्यूज का जो रेसिस्टेंस होगा वो इन्फिनिटी होगा, कहने का मतलब यानी कि अनंत होगा, ठीक है, अनंत होगा, ठीक है। ओपन है अगर तो फ्यूज का जो रेसिस्टेंस होगा भाई वो अनंत होने वाला है, और अनंत जो दिया है ऑप्शन यानी कि दो में है, करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका दो सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है, अगर ट्यूबलाइट में चौक नहीं लगाया जाए तो वह डैश, ऑप्शन ए में कह रहा है कि नहीं जलेगा, बी में कह रहा है कि हमेशा जलती रहेगी, सी में कह रहा है फ्यूज हो जाएगी और डी में कह रहा है कुछ देर रुक के जलेगी। ऐसा कुछ नहीं होगा। अगर देखिए दोस्तों ट्यूबलाइट है, ठीक है, ये क्या है समझिएगा पहले, ये क्या है, ट्यूबलाइट है। और ट्यूबलाइट में यानी कि चौक मेनली रूप से जो लगाया जाता है वो स्टार्टिंग धारा जो होता है, यानी कि स्टार्टिंग करंट जो होता है उसे क्या करता है तो यानी कि कम करता है, ठीक है। स्टार्टिंग धारा को सीधा सी बात है कि वो कंट्रोल करके वो अपने सिस्टम यानी कि जो लाइट लगा होता है उसे क्या करता है यानी कि प्रोवाइड यानी कि देता है। अब रही बात कि ये नहीं लगाया जाएगा तो क्या होगा, नहीं लगाया जाएगा तो अधिक करंट उसमें मिलेगा और अधिक करंट मिलने के कारण फ्यूज क्या हो जाएगा, वो जल जाएगा, ठीक है। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका तीन सही हो जाएगा, क्योंकि तीन में जो दिया है फ्यूज हो जाएगा। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका तीन सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में है कि एक मध्यवर्ती स्विच में डैश होते हैं, ठीक है, मध्यवर्ती स्विच में, और मध्यवर्ती स्विच में यानी कि सिरा की जो संख्या की अगर बात किया जाए, ठीक है, तो इसमें यानी कि चार सिरा होता है, ठीक है, चार सिरा यानी कि निकला रहता है, ये ध्यान में रखिएगा कि इसका कौन स्विच का, तो मध्यवर्ती स्विच का। और चार सिरा जो दिया हुआ है ऑप्शन किसमें दिया हुआ है, तो ऑप्शन जो दिया हुआ है दोस्तों वो सी में दिया है, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका तीन सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न दिया हुआ है कि प्रदीप्ति दीपों में नवीनतम प्रकार की दीप कौन सा है, ठीक है, यानी कि नवीनतम प्रकार का जो दीप है वो कौन सा है। तो ऑप्शन एक में जो दिया हुआ है रैपिड स्टार्ट लैंप, ये सबसे जो है नवीनतम है, ठीक है, यानी कि रैपिड, ठीक है, रैपिड स्टार्ट लैंप जो है ये सबसे यानी कि नवीनतम यानी कि लैंप की श्रेणी में आता है। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका एक सही हो जाए, क्योंकि एक में जो दिया हुआ है वो, एक में जो दिया हुआ है वो नवीनतम सॉरी रैपिड स्टार्ट लैंप दिया हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न पे चलेंगे। नेक्स्ट प्रश्न आज का दिया हुआ है, जिस सर्किट ब्रेकर में कोई अनुरक्षण योग्य पुर्जा नहीं होता है उस डैश के नाम से जाना जाता है। अनुरक्षण का मतलब क्या, यानी कि उसे यानी कि मरम्मत दोबारा नहीं कर सकते हैं, ठीक है, अगर खराबी उसमें कुछ है तो उसे यानी कि मरम्मत क्या है भाई, तो नहीं कर सकते हैं। और ऐसा सर्किट ब्रेकर का नाम क्या है, तो दोस्तों उसे एमसीबी कहा जाता है, एमसीबी कहा जाता है। और एमसीबी से एग्जाम में यानी कि इससे भी प्रश्न बनता है कि एमसीबी का यानी कि फुल फॉर्म क्या होता है, क्या होता है भाई, तो एमसीबी का फुल फॉर्म जो होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होता है। क्या होता है, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होता है। और ऑप्शन किसमें दिया है, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, तो ऑप्शन जो दिया है ये तीन में है, करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका तीन सही हो जाएगा।
फिर से अगला प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि जब एक ही खंभे पर वितरण लाइन तथा स्ट्रीट लाइट दोनों स्थापित हो तो दो खंभे की पारस्परिक परास डैश मीटर से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, किसका कह रहा है? तो स्ट्रीट लाइट का कह रहा है, वो भी यानी कि एक ही, ठीक है, यानी कि एक ही खंभे पे यानी कि दोनों, और एक ही खंभे पर अगर दोनों उपस्थित हो तो उसका यानी कि जो डिस्टेंस होता है वो 45 मीटर यानी कि रखा जाता है। कितना? 45 मीटर रखा जाता है। ऑप्शन किसमें दिया है? 45 मीटर, ऑप्शन दो में है। तो राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन इसका दो सही हो जाए, क्योंकि दो में जो दिया है 45 दिया हुआ है। अगला प्रश्न दिया है कि एसी संचरण में न्यूनतम डैश चालक की आवश्यकता होती है। ठीक है, देखिए संचरण दो प्रकार का होता है, एक यानी कि डीसी का संचरण होता है और एक यानी कि एसी का संचरण होता है। अब रही बात इसका यानी कि जो मेनली फैक्ट है इसमें यानी कि चालक की जो संख्या होने वाला है, एसी का पूछ रहा है तो एसी में चालक की संख्या क्या होने वाला है दोस्तों, आर वाई बी। कहने का मतलब सीधा सीधा ये हुआ इसमें यानी कि चालक का जो संख्या जो होगा वो, वो तीन होगा, और तीन जो दिया हुआ है किसमें है, ऑप्शन यानी कि दो में दिया है। करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका दो सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि विद्युत उत्पादन केंद्र के अल्टरनेटर के उप, उपचायक अथवा अपचायक ट्रांसफार्मर में संयोजित करने वाले लाइन क्या कहलाती है। ठीक है, ऑप्शन एक में जो दिया हुआ है वो कह रहा है कि सर्विस लाइन, तो इसे सर्विस लाइन नहीं कहेंगे। मैन फीडर भी इसे नहीं कहा जाता है, तो इसे ट्रांसमिशन फीडर, ट्रांसमिशन फीडर भी इसे नहीं कहेंगे दोस्तों। इसका जो राइट आंसर जो होगा वो एक मिनट क्या दिया है कि विद्युत उत्पादन केंद्र के अल्टरनेटर के उपचयक अथवा अपचयक यानी कि स्टेप अप या स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में स्थापित करने वाली लाइन को। अच्छा, स्टेप अप और स्टेप डाउन, देखिए अगर थोड़ा सा मिस होगा तो समझिए कि आंसर भी मिस हो जाएगा। तो यहाँ पे जो उपचयक यानी कि स्टेप अप या स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का जो मेनली रूप से प्रयोग किया जाता है वो मैन फीडर में किया जाता है। कहाँ पे? मैन फीडर में किया जाता है। और मैन फीडर जो दिया हुआ है ऑप्शन किसमें है? ऑप्शन जो दिया है ऑप्शन दो में है। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका दो सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आज का दिया हुआ है कि सी एफ एल एस का किस सिद्धांत पर काम करता है। सबसे पहले एग्जाम में इससे जो प्रश्न बनता है यानी कि सी एफ एल एस, ठीक है, तो इसका जो फुल फॉर्म से एग्जाम, एग्जाम में एक नंबर का प्रश्न बनता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैंप। क्या होता है? कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैंप होता है, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। अब रही बात कि किसके सिद्धांत पे काम करता है, तो ऑप्शन एक में दिया है कि सोलर लैंप, तो सोलर लैंप के सिद्धांत पे वर्क नहीं करता है, ना हेलोजन लैंप के सिद्धांत पे वर्क करता है, ना टंगस्टन धातु के लैंप के सिद्धांत पे वर्क करता है। ये जो वर्क करता है वो प्रदीप्ति लैंप के सिद्धांत पे वर्क करता है। और प्रदीप्ति लैंप जो दिया हुआ है ऑप्शन दो में है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका दो सही हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न आज का दिया हुआ है, यदि एकल परत विस्तृत वाइंडिंग में कुंडलियों की संख्या 24 हो तो खांचों की संख्या क्या होगा? ठीक है, तो सबसे पहले ये जो प्रश्न है वाइंडिंग का प्रश्न है और इसमें यानी कि कुंडली की संख्या दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, कुंडलियों की संख्या जो दिया हुआ है वो 24 दिया हुआ है और खांचों की संख्या पूछ रहा है। तो प्रत्येक कुंडली में यानी कि दो खांच होता है, तो उसे क्या करेंगे, अगर इसको अगर दो से डिवाइड करते हैं तो कितना आ जाएगा, यानी कि ट्वेल्व यानी कि बारह आ रहा है। और ऑप्शन जो दिया है बारह किसमें दिया है, ए में अड़तालीस, तो अड़तालीस नहीं होगा, ना ट्वेंटी फोर होगा ना ट्वेंटी होगा। ये जो होगा दोस्तों ऑप्शन चार में दिया है बारह, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका चार सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आज का दिया हुआ है, नेक्स्ट प्रश्न है वितरित वाइंडिंग में सभी कुंडली के लिए डैश समान होना चाहिए। ठीक है, किसमें कह रहा है दोस्तों, तो वितरित वाइंडिंग में कह रहा है। तो वितरित वाइंडिंग में क्या समान होना चाहिए, ऑप्शन एक में कह रहा है कि पोल पिच, बी में कह रहा है लंबाई, सी में कह रहा है चौड़ाई और डी में कह रहा है यानी कि मोटाई। तो इसमें यानी कि जो वितरित वाइंडिंग होता है इसमें यानी कि कुंडली के लिए जो हम समान रखेंगे दोस्तों वो हम लंबाई को समान में रखेंगे। किसे, लंबाई को समान में रखेंगे। और कोई कोई बुक में दोस्तों आप अगर पढ़िएगा या थ्योरी पढ़िएगा तो उसमें ऑप्शन यानी कि पोल पिच को भी रखा गया है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आप किसका एग्जाम दे रहे हैं। ठीक है, यूपीपीसीएल में जो एक बार प्रश्न आया था इसे पोल पिच माना था, और टेक्निकल हेल्पर में जो ये प्रश्न का आंसर माना था बोर्ड वो लंबाई माना था। ठीक है, अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, यदि खांचों का कोण 30 डिग्री वैद्युत अंश हो और मुख्य कुंडलन खांचा संख्या एक से प्रारंभ होती है तो प्रारंभिक कुंडलन प्रारंभ होगा। ठीक है, कहाँ से प्रारंभ होगा, कहने का मतलब सीधा सीधा ये है कि यानी कि इसका जो एंगल दिया हुआ है वो कहाँ कितना दिया हुआ है, एंगल जो दिया हुआ है वो थर्टी डिग्री यानी कि तीस डिग्री, और तीस डिग्री अंश से अगर कुंडलन की खांचा एक से प्रारंभ होता है तो संख्या यानी कि कुंडलन जो प्रारंभ होगा वो खांचा दो से प्रारंभ होगा। सीधा सी बात है, अगर एक से प्रारंभ होगा, हो रहा, होगा, हो रहा है तो दो से होगा, अगर तीन से हो रहा है तो चार से होगा। ठीक है, ये ध्यान में रखना होगा। तो खांचा दो जो दिया हुआ है ऑप्शन दो में है, राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका दो सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न दिया हुआ है, आर्मेचर वाइंडिंग कार्य में आपातकालीन परिस्थिति में निम्नलिखित में से कौन सी वार्निश प्रयोग किया जाता है। आपातकालीन का मतलब किया हुआ यानी कि इमरजेंसी, और इमरजेंसी के रूप में दोस्तों जो वार्निश का प्रयोग किया जाता है वो मेनली रूप से यानी कि जो एयर के द्वारा, ठीक है, यानी कि एयर के, एयर के द्वारा ही उस तुरंत क्या हो वो उसका जो नमी होता है एयर तुरंत उसे एयर लगने के बाद वो समाप्त हो जाए उसका यानी कि नमी का गुण। अब रही बात की नमी किसमें दिया हुआ है इस प्रकार का यानी कि ऑप्शन, ऑप्शन पढ़ेंगे। ए में कह रहा है कि बैंकिंग वार्निश, तो बैंकिंग वार्निश का प्रयोग नहीं करेंगे आपातकालीन के आपातकालीन में। वायु शुष्क, वायु से शुष्क होने वाला, ठीक है, तो जैसे यानी कि वायु से ही सूख जाएगा उस प्रकार का वार्निश हम प्रयोग करेंगे, तो जो कि ऑप्शन दो में दिया है वार्निश वायु से शुष्क होने वाला, तो राइट आंसर इसका दो सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न दिया हुआ है कि छोटी डीसी मोटर में प्रयोग किए जाने वाले खांचे हैं, ठीक है, यानी कि डीसी में कह रहा है, ठीक है। मोटर यानी कि दो प्रकार का, एक डीसी होता है और एक एसी होता है। अब रही बात कि इसमें पूछ रहा है यानी कि डीसी का, तो डीसी अगर पूछ रहा है तो डीसी में दोस्तों जो खांच होता है वो अर्धबंद खांच होता है। क्या होता है? यानी कि अर्धबंद खांच होता है। और अर्धबंद खांच जो दिया हुआ है किसमें दिया है? ऑप्शन ए में कहा रहा खुला खांच, तो खुला खांच का प्रयोग इसमें डीसी में नहीं किया जाता है, ठीक है ना, पूरा बंद खांच का प्रयोग किया जाता है। कहने का मतलब ये हुआ कि अर्धबंद, ठीक है, तो अर्धबंद का मतलब थोड़ा सा खुला भी कह सकते हैं और थोड़ा सा यानी कि बंद भी कह सकते हैं, उस टाइप का। तो यानी कि तीन में दिया अर्धबंद खांचे, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका तीन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न दिया हुआ है किस प्रकार के एसी से डीसी परिवर्तक में क्षतियां कम और दक्षता अधिक होती है, ठीक है, यानी कि क्षति जो होता है यानी कि लॉसेस जो है वो कम होता है और इफिशियंसी ज़्यादा होता है, वो हमको ध्यान में रखना है। तो ऑप्शन ए में कह रहा है कि एमजी सेट, बी में कह रहा है रोटरी परिवर्तक और परिवर्तित, सी में कह रहा है कि मरकरी आर्क रेक्टिफायर और डी में कह रहा है मेटल रेक्टिफायर। तो इस यानी कि दक्षता सबसे ज़्यादा जो होता है दोस्तों मेटल रेक्टिफायर का होता है, जो कि ऑप्शन किस में दिया है, वो ऑप्शन चार में है। राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका चार सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि बड़े आकार में एमजी सेट में प्रयुक्त एसी मोटर होती है, ठीक है, यानी कि बड़े आकार में कह रहा है, ठीक है, जिसका यानी कि आकार यानी कि बड़ा हो, ठीक है, उसमें हम किसका प्रयोग करेंगे, स्क्वायरल गेज इंडक्शन मोटर का, बी में कह रहा है वाउंड रोटर इंडक्शन मोटर का, तीन में कह रहा है तुल्यकालिक मोटर का और चार में कह रहा है एसी कम्यूटेटर मोटर का। तो स्क्वायरल गेज इंडक्शन मोटर का जो प्रयोग किया जाता है वो एमजी सेट में किया जाता है, यानी कि बड़े आकार वाला जो मोटर होता है वो इस उसमें इसी का हम प्रयोग करते हैं, जो कि ऑप्शन एक में दिया है स्क्वायरल गेज, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका एक सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया है कि सेलेनियम रेक्टिफायर कमजोर पड़ने का निम्नलिखित लक्षण से पता चल जाता है, यानी कि सेलेनियम रेक्टिफायर जो होता है कमजोर जो पड़ता है वो किसके लक्षण से हम उसे जान सकते हैं। ऑप्शन ए में कह रहा है कि आउटपुट वोल्टता घट जाना, बी में कह रहा है इनपुट करंट बढ़ जाना, सी में कह रहा है प्रचालन सुस्त अनुभव होना और डी में कह रहा है उपरोक्त सभी। तो ऐसा लक्षण जो देखने को मिलता है दोस्तों, इनपुट कर, अगर करंट अगर बढ़ जाता है तो ये हमको मालूम पड़ जाता है कि सेलेनियम रेक्टिफायर जो है वो कमजोर पड़ गया है भैया, ठीक है। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका दो सही हो जाएगा। फिर से नए प्रश्न पे चलेंगे। तो देखिए ये प्रश्न दिया हुआ है कि यानी कि दो ध्रुव पचास हर्ट्ज तुल्यकालिक यंत्र की गति आरपीएम में क्या होगा। तो सबसे पहले यानी कि फॉर्मूला को ध्यान में रखना है, एनएस बराबर क्या होता है 120 और गुना में एफ और बट्टा में यानी कि पी होता है। पी क्या है तो पोल की संख्या, एफ क्या है तो फ्रीक्वेंसी है। अब रही बात कि इसमें यानी कि 120 सबसे पहले दिया है फार्मूला में फ्रीक्वेंसी जो है 50 दिया हुआ है और साथ ही साथ यानी कि पोल जो है यानी कि दो दिया हुआ है। इसको अगर काटेंगे तो यानी कि 60 दूना 120 और छः पंचे तीस यानी कि 3000 आरपीएम यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका 3000 आरपीएम राइट आंसर हो जाएगा।
तो मैं आशा करता हूँ आप लोग सभी प्रश्न को अच्छा से समझे होंगे। कोई भी प्रश्न में अगर किसी प्रकार का डाउट है तो प्लीज़ आप लोग उसके लिए कमेंट कीजिएगा, आपको जवाब बहुत जल्द मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।